Hello my dear students, तो आज सब जने बहुत खुश है, I am sharing a good news with you, which RBSC has released. RBSC ने क्या good news दी है सारे बच्चों को, वो ध्यान देंगे और सिर्फ इसी session के लिए है, इस बात का सब जने note करेंगे, ठीक है? तो क्या good news है हमारा कितना सले बस, जिसका सब जने eagerly wait कर रहे थे, तो देखेंगे कितना सले बस हमारा कम हो चुका है, हमें कितने सारे में से कितना सा पढ़ना है, तो ये सारी चीछे देखेंगे, मैं एकदम detail में आपको यहाँ पर बताऊंगा बिटा, हर chapter की किस exercise cancel हुई है, क subject है, mathematics, किस की बात चल रही है, mathematics की बात चल रही है, subject code है आपका 09, ठीक है, ये सिर्फ और सिर्फ इस session के लिए valid है, इस बात को ध्यान रगना, सिर्फ और सिर्फ इस session के लिए valid है, ठीक है, ओके, अब देखो यहाँ पे क्या होगा, आपका जो question paper है, वो कैसा होगा, one paper होगा 3.15, that means, सवा 3 घंडे का paper होगा, marks of paper होगे, 80, 20 marks, assessment के जाएंगे, जो school अपने internal exam के भेजते हैं, total होगे आपके 100 marks, total कितने होगे पेटा, 100 marks, ठीक है, अब देखो आगे, अब ये हमारे है unit wise, मैंने पहले इस book को पूरा unit wise describe किया है, उसके बाद मैंने उस unit में कितने chapter आते है फिर chapter wise भी लिया है, इससे एकदम clear clear सारे बच्चों को समझ में आ जाएगा, फटा फटा अपनी book लेके बैट जाएए, और जो मैं करवा रहा हूँ, जो मैं board पे लिख रहा हूँ, वो note करते रहिए, इससे आपको एकदम अच्छे से पता चल जाएगा, कि आपको कितने में इससे कितना सा पढ़ना है, ठीक है, चलो, ओके, now let's start, तो देखो, सबसे पहला आता है आपके Vedic Maths, सबसे पहली unit है, जिसका नाम है Vedic Maths, इस Vedic Maths में एक chapter consider किया जाता है, कौन सा chapter, chapter first, क्या है fundamental concepts of Vedic Maths, fundamental concepts of Vedic Maths, इस chapter में क्या हटा, removed, यह है removed, solution of simple equation, देखो, simple equation के solution, using Vedic Mathematics is removed, इसके आपके exercise, एक ही exercise है, उस exercise में इसका कोई भी question नहीं है, ठीक है, तो इस topic के questions कहां मिलेंगे, example में, तो कुछ examples आपके delete हो गए है, कुछ examples आपके delete हो गए है, exercise पूरी करनी है, क्योंकि exercise में equation के questions नहीं है, ठीक है, एकदम अच्छे हैं समझ आया ना, आगे दे system unit में एक chapter आता है, real number, और यह क्या लिखा है, completely deleted, यह पूरा का पूरा chapter delete हो गया है, students, पूरा chapter ही delete हो गया है, हमें real number chapter नहीं पढ़ना, नहीं पढ़ना, नहीं पढ़ना, that's it, पूरा chapter delete हो चुका है, ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, उसके बाद आएगा chapter 3, इस chapter 3 मतलब unit 3 algebra है, इस unit 3 का first chapter जो है, वो है हमारा chapter 3 और उस chapter का नाम है, polynomials, क्या नाम है, polynomials, इस exercise में, इसमें क्या बोला, statement and simple problem, statement and simple problem on division algorithm, किस पे, division algorithm पे, for polynomials with real coefficients, यह exercise नहीं पढ़नी है, ठीक है, यह exercise कौन सी है, 3.2, नहीं करनी है, 3.2, नहीं करनी है, ठीक है, उसके बाद, LCM and HCF of algebraic expression, यह है आपका 3.6, जो नहीं करनी है, बाकी सारी exercise करनी है, दो exercise इस chapter में से delete होती है, 3.2 and 3.6, मेरी बाद समझ आई एकदम अच्छे से, ठीक है, कोई problem नहीं यहाँ तक, third chapter तक, ओके, अब देखो, अब यहाँ पे बात चल रही है, chapter 4 की, chapter 4 भी आपकी algebra का ही part है, ठीक है, chapter 4 में linear inequalities in two variables, linear inequalities in two variables, आपकी delete हो गई है, इसका मतलब 4.2 जो है आपकी, वह आपकी delete हो चुकी है, इसका मतलब 4.2 जो है आपकी exercise, वह exercise delete हो चुकी है, ध्यान देना, जो exercise delete हुई है, जो topic delete हुए है, उस related question चाहे कहीं पे भी हो, example में हो, deleted, miscellaneous में हो, deleted, topic delete का मतलब होता है, उस topic से related, जितनी भी problems है, जितनी भी questions है, सारे के सारे delete हो गए है, ठीक है विटा, अगला है arithmetic progression, अगला क्या है, arithmetic progression, ये भी आपका chapter algebra का ही part है, और इस chapter में देखो, क्या delete हुआ है, application in solving the daily life problem on the basis of sum of end terms, sum of, जो SN वाला formula हम लिख है, SN क्या होता है, SN is n by 2, 2a plus n minus 1d, ये जो formula होता है, इस formula पे जितनी भी problem base है, वह सारी की सारी problem बिटा delete हो गई है, that means SN की term delete हो गई है, यहां से 5.3 आपकी हट जाती है, यहां से 5.3 जो है आपकी हट जाती है, मेरी बाल समझ आई, एकदम अच्छे से, okay, अब देखो आगे, जो हमारा ये chapter है, अपनी unit है 4, unit 4, that is trigonometry, इस 4th unit में 3 chapter आते हैं, पहला आता है trigonometric ratio, फिर आता है trigonometric identity, फिर application जिसमें heightened distance आता है, ठीक है, तो जो first chapter है, वो है relationship between the ratios, जो भी आपके ऐसे questions होते हैं, sign upon cost, ये ratios के relation के जो questions है, वह questions हटे हैं, ठीक है, इसमें हम कोई भी specifically, कोई भी exercise नहीं दे सकते हैं, इसमें हम कोई भी exercise नहीं कह सकते हैं, इसमें जो complicated questions थे, वो हटे हैं, simple questions आपको करने हैं, मेरी बात समझाई, और topic तो सारे के सारे पढ़ने, trigonometry बहुत ही important topic होता है, हमारी mathematics का, जो 11, 12 आगे भी काम में आता है, तो इसको ह पाद trigonometric identities, trigonometric identities जो आपका 7th chapter है, इसमें क्या बोला, complementary angles, what do you mean by complementary angle, ऐसे 2 angles जिनका sum, अगर angle x और angle y का sum 90 degree होता है, तो उन्हें कहता है, कॉम्प्लिमेंटरी, तो ऐसे जो भी थे, 90 minus theta, 90 plus theta, ये सब delete हो गए हैं, तो यहां जो 7th chapter है, इसमें आपकी exercise 7.2 जो है, वो delete हो जाती है, 7.2 exercise जो है, वह आपकी delete हो जाती है, मेरी बात समझ माई, एकदम clear, यहां तक कोई confusion नहीं, एकदम आप book के साथ साथ cross करते जाएं, आपको मजा आ जाएगा, अब देखिए, इसके बाद जो हमारे पास ही 8th chapter है, application of trigonometry, ये trigonometry का ही part है, ये है heights and distance, इसमें no deletion, इसमें क कुछ भी delete नहीं है, बहुत ही easy chapter है, मगर थोड़ा सा ध्यान रखने वाला chapter है, ठीक है, इसमें no delete, इसमें कुछ भी delete नहीं हुआ है, ये आपको पूरा का पूरा पढ़ना है, ध्यान देना, ये पूरा का पूरा पढ़ना है, बहुत important और interesting chapter है, ठीक है, ओके, आगे देखो अब हमारे पास हमारी unit 5 आती है, coordinate geometry, इस unit 5 में एक chapter आता है, that is chapter number 9 और coordinate geometry, क्या आता है, coordinate geometry, इस total chapter में 3 topic थे, एक था distance formula, एक था section formula और एक था area of triangle, जिसमें से section formula और area of triangle हट चुके हैं, सिर्फ एक आपके पास रह गया, तो जो ये 9th है, इसमें आपकी 9.2 हट चुकी है, क्या ह हट चुकी है, आपको सिर्फ और सिर्फ 9.1 करनी है, जो किस पे base है, जो आपके distance formula पे base है, विल्कुल easy बनी है ना chapter, जो आसान चीज़े हैं, वो आपके लिए रखी गई है, बाकि जो hard चीज़े थे, वो हटा दी है, ठीक है, अब देखो, उसके बाद unit 6 start होती है, unit 6 है आप current points of the triangle, circumcenter, in center and ortho center, जहां भी ये 3 word देखो, वो question नहीं करना, वो question नहीं करना, तो इसमें 10.1 और 10.2 में, 10.1 और 10.1 ध्यान देना, पूरी नहीं हटी है, ठीक है, पूरी नहीं हटी है, इनके related questions आपको in exercise में मिलेंगे, और वो questions आपको नहीं करने है, ठीक है, पूरे नहीं ह 10.1 और 10.2 में मिलेंगे, इस topic के related जो questions है, वो आप क्या करेंगे, delete कर देंगे, नहीं पढ़ेंगे, ठीक है, ओके, आगे देखेंगे, geometry का ही ये chapter है, similarity, geometry का ही ये chapter है, similarity, इसमें क्या बोला, proof of the following theorems are deleted, कुछ theorem है, उनके proofs delete हो गए है, that means, अगर theorem के proofs delete हो गए है, तो इस theorem से related questions भी delete हो गए है, इस theorem से related questions भी delete हो गए है, examples भी delete हो गए है, और miscellaneous में अगर है, तो भी delete हो गए है, ठीक है, theorem कौन सी है, the ratio of the area of two similar triangles is equal to the ratio of the square of their corresponding sides, ये theorem आपकी इसमें delete हो गई है, ठीक है, इसका आपको 11.4, exercise 11.4 में इसके related questions मिलेंगे, ठीक है बिटा, और एक theorem डिलेट ह ये, in a triangle, if the square on one side is equal to the sum of the square on the other two sides, the angle opposite to the first side is the right triangle, that is Pythagoras theorem, कौन सी theorem है, ये second वाली, Pythagoras theorem, Pythagoras theorem delete हो चुकी है, ठीक है, Pythagoras theorem delete हो चुकी है, अब जब ये theorem delete हो गई, तो इनकी converse भी deleted है, उनको भी नहीं पढ़ने, ठीक है, इनकी जो converse theorem है, वह भी delete है, उनको भी नहीं तो यहां तक समझ में आया हमें chapter similarity, 11th chapter में 11.4 के in topics related questions हट चुके हैं, ये theorems के proof जो आते हैं, वो हट चुके हैं, इन theorem की जो converse है, वह भी आपके exam में नहीं पूछी जाएगी, आगे देखते हैं chapter 12, chapter 12 आता है circle, chapter 12 आता है circle, जो है cyclic quadrilateral का topic इसमें से हट चुका है, और cyclic quadril lateral का topic मिलता है आपको 12.4 में, तो 12.4 पूरी की पूरी हट गई, नहीं करनी हमें, 12.4 पूरी की पूरी हमें नहीं करनी, ठीक है, आगे देखो, circle and tangent, chapter 13, chapter 13, circle and tangent, यहां पे क्या हटा, यहां पे हटा, tangents of circle and its related theorem, tangents of circle and its related theorem, ठीक है, and cold and angles of alternate segment, यह दो topic यहां पे हट चुके हैं, ठीक है, यह दो topic यहां पे हट चुके हैं, इसका मतलब 13.2 पूरी की पूरी हट गई, 13.2 पूरी की पूरी हट गई, ठीक है, मेरी बात समझवाई, chapter 13 तक एकदम clear हो गया होगा, आपने सबने note गिया है, construction, chapter 14, chapter 14 जो आता है, वो आता है, construction, और chapter 14 में क्या बोला है, construction of common triangles of two circles, construction of circumcircle and encircle of triangle, ठीक है, यह चीज़े हट गए हैं, तो यह कौन सा portion आता है, वो आपको बताता हूँ, इसमें देखो, 14.1 में, इसमें 14.1 में ध्यान देना, question number 10 and 11 हट गए है, question number 10 and 11 हट गए है, 14.1 में 2 question delete हो है, कौन सा question number 10 and question number 11, ठीक है, साथ ही साथ, 14.2 के बारे में मैं बोलूंगा, कि पूरी की पूरी हट चुकी है, 14.2 पूरी की पूरी delete हो चुकी है, ठीक है, यह बात थी आपके construction chapter की, इसके बाद देखेंगे आगे, mensuration, unit 7, that is a mensuration, इसमें area की बात करी जाती है, chapter 15 आता है, circumference of the circle and area, यह आपका chapter 15 आता है, क्या आता है, circumference of the circle and area, इसमें क्या-क्या हटा, area of sector हट गया, segment of the circle हट गया, क्या-क्या हटा, area of sector हट गया, and segment of circle हट गया, इसका मतलब यहां से 15.2, 15.3 ठीक है एकदम ध्यान देंगे अच्छे से 15.3 यह दौनों की दौनों exercise delete हो गई है 15.2 भी गई 15.3 भी गई ठीक है इसके बाद आता है surface area and volume chapter जो बहुत ही easy chapter है इसमें देखो surface area and volume of the cone cone वाला topic आपका हट गया है and converting one type of metallic solid into another that means एक cone है उसको melt किया cylinder बना लिया समझे एक आपके बाद sphere है उसको melt किया cuboid बना लिया ऐसे questions हट गये है ठीक है ऐसे questions हट गये है मतलब converting from one solid to another solid यह questions हट चुके हैं जो volume पे base थे समझ रहे हो ना जो volume पे base थे वह question हट गये और surface area and volume of cone का topic आपका पूरा का पूरा हट चुका है that means 16.3 आपकी हट गई है that means 16.3 जो है बिटा आपकी remove हो गई है हट चुकी है अब हम आगे देखेंगे chapter unit 8 that is a statistic इसमें chapter 17 जो है वो है statistics measures of central tendency इसमें क्या बोला mode of ungrouped and grouped data मतलब topic 1 हटा है उस topic का क्या नाम है mode ध्यान देंगे topic 8 हटा है topic 1 हटा है जिसका नाम है mode और यहाँ पे 17.8 जो आपकी प्रशनावली थी exercise थी यह आपकी यहाँ से remove हो गई है 17.8 exercise आपकी remove हो गई है which depends on this topic ठीक है इसके बाद probability no deleted और हमें कुछ इसमें delete चाहिए भी नहीं बहुत ही छोटा और अच्छा और scoring chapter है ठीक है इसके बाद हमारे पास हमारा chapter आता है that is ninth chapter और इस ninth chapter में आप क्या देखोगे road side road safety education यह unit 9 है और chapter 19 है ध्यान देना unit 9 है and chapter 19 है इसमें कुछ भी delete नहीं हुआ है एक बाद ध्यान देना इस chapter में sum of AP के कुछ questions आते हैं तो जिस समय ये chapter करवाएंगे उस समय थोड़ा सा हमे sum of AP पढ़ना पढ़ेगा वो हमें जितनी जरूरत इस chapter में है उतनी पढ़ लेंगे तो बेटा एकदम book के साथ आप बैठे है थे और आपने एकदम सारी चीजे note करिया आपको मज़ा आ गया होगा और आपको पदा चल गया होगा filter लगा लिया आपने के हमें इतने सारे में से अब कितना पढ़ना है और अब हमें बस हमारी मेहनत करनी है और हमें अब हमारी मंजल तक पहुंचना है और अब तो बहुत ही रास्ता और आसान हो गया हमें कोई नहीं रोग सकता ओके students so thank you so much have a nice day and good day great day and all the best for your exams